Good morning my dear student, today we will continue exercise आपकी 13.1 है, question number 5, class fifth maths. Question 5 से a lane is 48 metre long and 34 metre wide, calculate the cost of 3 per square metre. एक लेन है जो 48 मीटर आपका लंबा और 34 मीटर चौड़ा है। इसके बाद जब आप लेंथ और ब्रेथ निकाल लेंगे, एरिया ऑफ लेन निकाल लेंगे, तो उसके बाद बोला है calculate the cost of 3 per square metre, और वो 3 रुपए पर स्क्वायर मीटर से कैलकुलेट किया गया। तो एरिया ऑफ लेन निकालेंगे, लेंथ और ब्रेड्थ, तो लेंथ आपका 48 मीटर है और आपकी विड्थ 34 मीटर है, तो आपका कितना आ जाएगा यहाँ पे, न, मतलब 1632 मीटर। अब cost of levelling per square metre तो रुपए 3 लग रहा है, तो टोटल कॉस्ट ऑफ लेवलिंग तो 1632 को आप 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4896 आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the two room is bigger, one whose length and breadth of the floor are 12 metre and 9.5 metre are another whose length and breadth of floor are to, um, 10 and 8.5 metre. ये बोल रहा है दो कमरे हैं, दो में से एक बड़ा होगा, कौन सा बड़ा है ये नहीं पता है। एक की लेंथ दी गई है 12 मीटर 9.5 मीटर और दूसरे की लेंथ और ब्रेथ दी गई है 10 एंड 8.5 मीटर। तो आप एरिया ऑफ फर्स्ट रूम निकालेंगे, तो एरिया ऑफ फर्स्ट रूम निकाले तो आपको उसी एरिया निकालने के लेंथ इंटू ब्रेथ फार्मूला होता है, तो 12 मीटर इंटू 9.5 मीटर को मल्टीप्लाई किए तो 114 मीटर स्क्वायर आया। फिर एरिया आपने सेकंड एरिया आप सेकंड रूम निकालेंगे तो 10 मीटर पॉइंट, अ, 10 मीटर मल्टीप्लाई 8.5 मीटर होगा। जब आपने मल्टीप्लाई किया तो आप 10 से मल्टीप्लाई करें तो डेसिमल चला जाएगा, तो 85 मीटर स्क्वायर आ जाएगा। फिर द रूम हुज लेंथ, अब कौन सा रूम बड़ा है ये बताना है, तो आप ये मल्टीप्लाई करके बत-, बता सकते हैं कि 100 जो 14 वाला है वो 85 से बड़ा है, मतलब फर्स्ट रूम आपका बड़ा है सेकंड रूम से, तो the room whose length 12 metre और ब्रेथ आपका 9.5 मीटर, मतलब ये वाला रूम आपका बड़ा है। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन नंबर, अ, 5 एंड 6 इसका कंप्लीट हुआ। I hope you understand. Thank you.